हेलो दोस्तों, क्या आप भी factors and multiples में कंफ्यूज रहते हैं? अगर कंफ्यूज रहते हैं तो ये चीज आज दूर होने वाली है, क्योंकि आज मैं आपको लाया हूं एक ऐसा मेथड जो आपको Factors और Multiples का दीवाना बना देगा। बस आपको याद रखना, Factors का मतलब है कि वो नंबर किस किस से डिवाइड होगा। मतलब सिक्स अगर है तो इसके Factors का मीनिंग है सिक्स किस किस से डिवाइड होगा, मतलब वन से डिवाइड होगा, टू से डिवाइड होगा, थ्री से डिवाइड होगा और सिक्स से डिवाइड होगा। और Multiples का मतलब क्या है कि इसका टेबल लिखना, six, twelve, eighteen, twenty four and many more. बोलो आए बात समझ? दोबारा लिखते हैं। एट के फैक्टर क्या होंगे? वन, टू, फोर और एट। किस किस से कैंसिल हुआ? एट के Multiples क्या होंगे? Eight, sixteen, twenty four, thirty two and many more. बोलो तो आज की ट्रिक कैसे लगी? तो अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में।